जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। मित्रों, chanderbadni bhakti ras page में आप सभी का स्वागत, हार्दिक अभिनंदन है। और मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आपको साप्ताहिक राशिफल, मासिक राशिफल और वार्षिक राशिफल और ग्रहों संबंधित समस्त जानकारियां आपको समय समय पर उपलब्ध कराई जाती हैं। तो आजकल मित्रों हम बात कर रहे हैं मेष राशि से मीन राशि तक के जातकों को कौन-कौन से रत्न धारण करने चाहिए और किस रत्न को धारण करने से आपके जीवन में होगा शुभ ही शुभ। तो आज इसी कड़ी में हम बात करेंगे mithun rashi के जातकों की। तो mithun rashi के जो जातक हैं उन्हें कौन सा रत्न धारण करना चाहिए जिनके, जिसके रत्न धारण करने से mithun rashi वालों के जीवन में जो है, अ, सुख समृद्धि आए और जिससे कि उनका भाग्य पलट जाए, उस कौन सा वह रत्न है, तो उस रत्न के बारे में आज आपको जानकारी देंगे। तो उससे पहले आप सभी लोगों से हमारी यही विनती है कि वीडियो को आप अ-, अ-, अंतिम तक अवश्य देखें और जितने भी mithun rashi के जातक हैं वह तो बिल्कुल अंतिम तक हमारे इस, अ, वीडियो को अंतिम तक देखें और अपने इष्ट मित्रों के साथ आप शेयर जरूर करें। वीडियो को जो पहली बार आज हमसे जुड़ रहे हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन अवश्य दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आपके पास पहुंचती रहे। तो बात करते हैं mithun rashi के जो जातक हैं उन्हें कौन सा रत्न धारण करना चाहिए, कौन सा रत्न ऐसा है कि mithun rashi वाले पहने और उनके लिए वह वरदान साबित हो, पलट जाए उनकी किस्मत। तो बात करते हैं mithun rashi के जातकों के बारे में। तो ज्योतिष शास्त्र की तरह रत्न शास्त्र में भी ग्रहों की स्थिति के आधार पर जो है जातक को अपनी राशि के अनुसार रत्न धारण करने की सलाह दी जाती है। किसी भी रत्न को विधि पूर्वक धारण करने से, कोई भी रत्न है उसे विधि विधान पूर्वक धारण करने से जीवन में जो है तरक्की, खुशहाली व धनलाभ के योग बनते हैं। तो आज हम आपको बता रहे हैं कि mithun rashi वाले जातकों को कौन सा रत्न धारण करना चाहिए जिससे उनकी किस्मत पलट जाए। तो mithun rashi वाले जो जातक हैं, mithun rashi के जातकों को शास्त्र के अनुसार mithun rashi के जातकों का जो स्वामी है वह माना गया है ग्रह बुधदेव, और ऐसे में बुधदेव, बुध ग्रह से संबंधित जो रत्न है वह है पन्ना। तो पन्ना धारण जो है वह, आ, mithun rashi के जातकों को करना चाहिए। पन्ना रत्न उनके लिए शुभ माना जाता है। हालांकि mithun rashi वालों को किसी ज्योतिष या पंडित जी की सलाह के अनुसार ही हरे रंग का पन्ना धारण करना चाहिए और मान्यता है कि हरे रंग का जो पन्ना धारण करने से बुध की महादशा व अंतर्दशा से मुक्ति मिल सकती है। तो पन्ना धारण करने से बुध ग्रह शुभ फल प्रदान करते हैं। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पन्ना धारण करने से कारोबार में आने वाली जो मुसीबतें हैं, मुश्किलें हैं, वह दूर हो जाती हैं।
आय के नए साधन बनते हैं और आर्थिक स्थिति जो है वह मजबूत होती है। पन्ना रत्न धारण करने से आर्थिक स्थिति जो है उस जातक की जो पन्ना धारण करता है उसकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाती है और कर्ज से भी वह जातक मुक्त हो जाता है। तो mithun rashi वालों के अलावा मीन राशि वालों के लिए भी पन्ना धारण करना बेहद शुभ माना जाता है। <clears throat> तो मीन राशि वाले भी पन्ना रत्न धारण कर सकते हैं। अब आपको बताएं कि पन्ना धारण करने की विधि क्या है। तो बुध रत्न से संबंधित होने के कारण इस रत्न को जो है बुधवार के दिन धारण करना शुभ माना जाता है। इसके अलावा पन्ना रत्न को आश्लेषा व ज्येष्ठा नक्षत्र में धारण करने से इसका कई गुना फल जो है, कई गुना लाभ प्राप्त होता है। अगर आप ज्येष्ठा नक्षत्र में या आश्लेषा नक्षत्र में इसे धारण करते हैं तो यह पन्ना जो है कई गुना उचित लाभ की प्राप्ति कराता है। तो इस पन्ने को या तो सोने की, या तो चांदी की, या तो प्लेटिनियम की अंगूठी में जड़वा करके इसके पन्ने, इस पन्ना रत्न को धारण करना चाहिए। बुधवार के दिन पन्ना धारण करने से पहले इसे गाय के कच्चे दूध में, गाय के कच्चे दूध से इसे धोना है। इसके बाद ओम बुम बुद्धाय नमः मंत्र का जाप करें। पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ मुख करके इस जाप, यह जाप करना चाहिए। अब इस रत्न की अंगूठी को अपने दाएं हाथ की कनिष्ठ का उंगली में इसे धारण करना चाहिए। तो पन्ना रत्न धारण करने से जो है आपके जीवन में शुभ ही शुभ होगा। mithun rashi के जातकों को विशेषकर पन्ना रत्न जो है वह धारण करना चाहिए। तो पन्ना रत्न धारण करने से आपके जीवन में अनेकानेक खुशियां आपको प्राप्त होंगी। यही मां भगवती से हमारी कामना है। तो मित्रों, आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कृपया हमें कमेंट के माध्यम से जरूर अवगत कराएं। वीडियो को अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें और आ, अपने इष्ट मित्रों के साथ जरूर शेयर करें। अगर पसंद वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें। पुनः आगे की वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए जय श्री राधे, जय माता दी, हर हर महादेव शंभो।